नमस्ते दोस्तों कविता किचन रेसिपीज में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाएंगे आईस क्रीम लसी इसे बनाना बहुती आसान है और इसकी सबसे खास बात है कि बहुती कम सामान में कम समय के साथ एकदम वाजार जैसी ठीक क्रीमी और टेश्टी आईस क्रीम लसी जो जगयोटन वाजात बना सकते हैं अब आदा कप चीनी डालेंगे में पैसी चीनी का इस समाल किया है और मैशत देल्ग चुड़एंगे मंचब करते हैं लेकिन चम्माच से बेसे मिक्स करने में अंड़ CPU मोन साब WOR papier लगता है वी तो देखे यह पर इस तरह से यह बहुत ही अच्छे से mix हो जाता है द्यान रखे इस तरह की लसी बनाते समय हमें hand blender या mix का इस समाल बिलकुल भी नहीं करना है ऐसा करने से कि इस लसी को बनाते समया आपको खटे दई का इस समया बिल्कुल भी नहीं करना है दई आपका या पर प्रॉपर तरीके से ताजा होना जोरू है ऐसा करने से क्या होता है कि लसी जो ए बहुत ही टेश्टी बनके तयार होती है और आप देख सकते हैं हमने इसे लगातार चलाते हुए लगबग 4-5 मेट के लिए अच्छे सी मिक्स कर लिया है इसकी कंशिस्टंस से आप देख सकते हैं बहुत ही स्मूध क्रीमी और थीक बन के तयार हो गई है अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद इसे कवर करके लगबग 2-3 गंटे के लिए फ्रीज में रख देंगे ताकि हमारी लस्टी जो अच्छे से थंडी हो जाए इसके बाद हम इसे सर्व करेंगे आप चाहे तो इसमें आइस क्यूब वैगरा डालके इसे तुरंट सर्व कर सकते हैं लेकिन मैंने यापर 2-3 गंटे के लिए इसे फ्रीज में रख दिया था और देखे लस्टी यापर बहुती अच्छे से थंडी हो चुकी है और काफी थीक हो गई है तो अब हम इसे एक सर्विंग ग्लास में निकालेंगे तो सबसे पहले हम ग्लास में नीचे थोड़े से कटे हुए काजू बादाम और चेरी डालेंगे तो देखे मैंने यापर कटे हुए काजू बादाम और चेरी का इस समाल किया है अब हम इसमें हमारी लसी डालेंगे और आप देख सकते हैं बिल्कुल बाजार जिसी थीक क्रीमी और टेश्टी लसी आपर बनके तयार हो गई है अब हम इसे ग्लास में अच्छे से डालेंगे और इसके बाद हम इसमें आइस क्रीम डालेंगे और लिजे हमारी थंडी थंडी काजू फ्लेवर वाली बहुत ही टेश्टी क्रीमी और ठीक आइसक्रीम लस्टी सर्व करने के लिए बिल्कुल तयार है तो है ना इसे बनाना आसान मार्केट से भी बढ़या ये वाली लस्टी जो है बनके तयार हो चुकी है गर्मियों में आप इस रेसेपी को जरू ट्राय करें वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए धन्यवाद